गंगानगर नाम के एक गांव में मदन अपनी पत्नी गीता के साथ रहता था। उसकी पाँच साल की एक बेटी कंचन भी थी। मदन का गांव में अपना एक पपीते के पेड़ों का बाग था। वो अपने बाग में उगे पपीतों को बाजार में बेचकर अपने घर का खर्चा चलाया करता था।
इस बार भी हमारे बाग में बड़े अच्छे पपीते हुए हैं। हर एक पेड़ पर ढेर सारे पपीते लगे हुए हैं। कल मैं जाकर उन सभी पपीतों को पेड़ से तोड़ लूंगा, वरना अगर ज्यादा दिन उन्हें पेड़ पर छोड़ दिया तो खराब होने लगेंगे।
मदन की ये बातें उसका एक पड़ोसी गौतम उसकी खिड़की के पीछे से छिपकर सुन रहा था।
पपीते तो तुम्हारे वैसे भी खराब ही होंगे, क्योंकि आज मैं उनमें हानिकारक दवाई मिला दूंगा। तुम्हारे बाग में जितने भी पपीते के पेड़ हैं उन पर लगे हुए हर एक पपीते को मैं खराब कर दूंगा। तुम्हारे बाग के पपीते सभी को बड़े पसंद आते हैं ना। इस बार देखना, इस बार कोई भी तुमसे पपीता नहीं खरीदेगा। इस बार बाजार में सिर्फ मैं पपीते बेचकर मुनाफा कमाऊंगा।
गौतम मदन से बहुत जलता था। वो चाहता था कि बाजार में सब लोग सिर्फ और सिर्फ उसी के पपीते खरीदे, लेकिन उसके पपीतों का स्वाद बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता था। वो गांव की सस्ती मंडी से सस्ते पपीते लेकर बाजार में उन्हें महंगे दामों में बेचता था, जिस वजह से लोग उससे पपीता खरीदना पसंद नहीं करते थे। लेकिन वो तो इसका जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ मदन को मानता था। वो खुद तो मेहनत करता नहीं था, लेकिन मेहनती मदन की तरक्की देखकर उसे जलन बहुत होती थी। मदन के बाग के पपीते खराब करने के लिए वो देर रात को मदन के बाग में पहुंचा।
अब आएगा मजा, जब मैं इन पेड़ों में दवाई डालूंगा। कल तक इसके बाग के सारे पपीते खराब हो जाएंगे। जब वो इन पपीतों का ऐसा हाल देखेगा तो उसका चेहरा देखने में बड़ा मजा आएगा।
अपनी जलन की वजह से गौतम सभी पपीतों के पेड़ों के नीचे एक दवाई डाल देता है, जिससे रातों रात मदन के बाग के सभी पपीते बिल्कुल खराब हो जाते हैं। मदन सुबह पपीतों को तोड़ने के लिए अपने बाग में आता है तो पपीतों की ऐसी हालत देखकर उसके होश उड़ जाते हैं।
हे भगवान, कल तक तो मेरे बाग के सारे पपीते बिल्कुल ठीक थे। एक रात में अचानक ऐसा क्या हुआ कि सारे के सारे पपीते सड़ गए। इस बार तो मैंने ज्यादा पपीते उगाने के लिए जमींदार साहब से पैसे भी उधार लिए थे। अब मैं उनके पैसे कैसे चुकाऊंगा? हे भगवान, ये क्या हो गया मेरे साथ?
गौतम मदन के बाग के बाहर छिपकर उसे इस तरह परेशान होते हुए देखकर बहुत खुश हो रहा था। तभी वो मदन को झूठी सांत्वना देने उसके पास गया।
अरे क्या हो गया मदन भैया, तुम्हारे बाग के पपीते खराब हो गए? अभी जब मैं एक दो दिन पहले यहां से गुजर रहा था तब मैंने देखा था तुम्हारे बाग के पपीते बड़े ही सुंदर सुंदर उगे थे, तो फिर ये अचानक ये क्या हो गया? पता नहीं गौतम भाई, मेरे पपीते के बाग को किसकी नजर लग गई। आज तो मैं इन पपीतों को पेड़ से तोड़ने वाला था, न जाने रातों रात ऐसा क्या हो गया।
मदन भैया, सच कहूँ तो मुझे लगता है किसी ने तुम्हारे बाग में जानबूझकर कुछ किया है, वरना रातों रात पपीते का पूरा बाग ऐसे थोड़ी हो जाएगा। जरूर कोई तुम्हारी तरक्की से जलता है, इसीलिए उसे बर्दाश्त नहीं हुआ कि तुम्हारे बाग में इतने सुंदर पपीते उगे हैं। मुझे तो तुम्हारे बाग की ऐसी हालत देखकर बड़ा बुरा लग रहा है, लेकिन अब जो हो गया सो हो गया, इसमें हम क्या ही कर सकते हैं। लेकिन अगली बार अपने बाग का ध्यान रखना, सावधानी बहुत जरूरी है।
ये सब बोलकर गौतम वहां से चला जाता है। लेकिन गौतम के जाने के बाद मदन अपने बाग को देखकर बहुत रोता है। उसकी आंखों से जैसे ही आंसू जमीन पर गिरते हैं, वैसे ही वहां पर एक पौधा उगने लगता है और देखते ही देखते वो पौधा मदन की आंखों के सामने पपीते के एक विशाल पेड़ का रूप ले लेता है। अचानक इतने बड़े पपीते के पेड़ को अपने सामने देखकर मदन हैरान रह जाता है।
ये मेरे साथ क्या हो रहा है? कहीं मैं कोई सपना तो नहीं देख रहा? अचानक मेरे सामने इतना बड़ा पपीते का पेड़ कहां से आ गया? और इस पर लगे पपीते तो कुछ अलग है, इनका रंग सुनहरा है। अब तो मुझे लगता है कि मैं पक्का कोई सपना देख रहा हूं। तुम कोई सपना नहीं देख रहे मदन, मैं सचमुच जादुई पपीते का पेड़ हूं। मैं जादुई हूं, इसी कारण मेरे पेड़ के पपीते भी सुनहरे रंग के हैं। तुम अपने बाग का हमेशा बहुत ध्यान रखते हो। तुम्हारे बाग में लगे पपीते तुम्हें बहुत प्यारे हैं। उनके प्रति तुम्हारा जो प्रेम है, उस वजह से तुम्हारी आंखों से आंसू निकल रहे हैं। तुम्हारी आंसुओं से ही मैं यहां पर आया हूं। तुम बहुत परेशान हो, इसीलिए मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूं। तुम, तुम तो एक पेड़ हो, तुम भला मेरी क्या मदद कर सकते हो? अब तो मुझे बस इंतजार करना होगा जब तक मेरे बाग में दोबारा सभी पेड़ों पर पपीते नहीं लग जाते। नहीं मदन, तुम्हें इंतजार करने की जरूरत नहीं। मैं जादुई हूं और मैं जादू से कुछ भी कर सकता हूं। मैं तुम्हारे इन सभी पपीते के पेड़ों को बिल्कुल ठीक कर दूंगा। इन पर फिर से ताजा ताजा पपीते आ जाएंगे जिन्हें तुम आराम से बाजार में बेच सकते हो। लेकिन उससे पहले मैं तुम्हें एक बात बताना चाहता हूं। क्या? तुम्हारा जो पड़ोसी गौतम अभी तुम्हें सांत्वना देकर गया था, असल में उसी ने तुम्हारे बाग का ऐसा हाल किया है। वो तुम्हारी तरक्की देखकर खुश नहीं है, इसीलिए उसने अपनी जलन के कारण तुम्हारे साथ ऐसा किया। लेकिन तुम अब बिल्कुल भी चिंता मत करो। आज के बाद कोई भी तुम्हारे साथ ऐसा कुछ नहीं कर पाएगा, क्योंकि मैं तुम्हारे बाग की रक्षा करूंगा। मुझे सब कुछ सच सच बताने के लिए तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। तुम बस मेरे बाग के सारे पपीतों को ठीक कर दो, वरना मैं जमींदार साहब के पैसे नहीं चुका पाऊंगा। चिंता मत करो मदन, मैं अभी सब ठीक कर देता हूं।
जादुई पपीते का पेड़ अपने आंखों को बंद करता है, तभी मदन के बाग के सारे खराब हुए पपीते फिर से ठीक हो जाते हैं, बल्कि अब तो वहां पर पहले से भी ज्यादा अच्छे पपीते उग जाते हैं। अपने बाग को फिर से ठीक हुआ देखकर मदन भी बहुत खुश होता है।
तुम मेरे जीवन में एक फरिश्ता बनकर आए हो। मैं नहीं जानता कि तुम मेरे पास कैसे आ गए, लेकिन तुमने मेरी बहुत बड़ी परेशानी को हल कर दिया। अगर मैं तुम्हारे लिए कुछ कर पाऊं तो मुझे बहुत खुशी होगी। नहीं मदन, मुझे तुमसे कुछ भी नहीं चाहिए। मैं तो बस तुमसे एक ही बात कहूंगा, आज के जमाने में लोगों के अंदर से अच्छाई खत्म होती जा रही है। वे दूसरों को मुसीबत में देखकर उनकी मदद नहीं करते। मैं बस तुमसे इतना चाहता हूं कि तुम जब भी किसी जरूरतमंद को परेशान देखो तो उसकी मदद करो। तुम एक बात हमेशा याद रखना, तुम अपनी नेक नियति से जिसकी भी मदद करोगे, भगवान हमेशा तुम्हें उसका कई गुना देगा। मैं जानता हूं जादुई पपीते के पेड़, लेकिन मैं लोगों की मदद नहीं करता कि मुझे इसके बदले में भगवान से कुछ अपेक्षा है। मैं तो सिर्फ इसलिए उनकी मदद करता हूं क्योंकि मुझे किसी को परेशानी में देखकर बहुत बुरा लगता है। बस मैं हमेशा इस काबिल रहूं कि हर जरूरतमंद की मदद कर सकूं। मेरे हालात कभी ऐसे ना हो कि मुझे कभी किसी की मदद करने के लिए उसे मना करना पड़े। तुम्हारे विचार बहुत अच्छे हैं, शायद इसीलिए मैं तुम्हारे पास आने को मजबूर हो गया। हमेशा ऐसे ही रहना।
दोनों के बीच में बात होने के बाद मदन खेत से सारे पपीते तोड़कर गोदाम में रख देता है, लेकिन मदन जैसे ही पेड़ों से सारे पपीते तोड़ता है, वैसे ही पेड़ों पर उतने ही पपीते फिर से उग जाते हैं।
अरे ये भला कैसा चमत्कार! अभी मैंने थोड़ी देर पहले ही तो यहां पर लगे सभी पपीतों को तोड़ लिया था, तो फिर यहां पर इतने सारे पपीते कहां से आ गए? आज से तुम्हारा बाग कभी पपीता से खाली नहीं रहेगा। तुम जैसे ही पेड़ से एक पपीता तोड़ोगे, दूसरा पपीता पेड़ पर अपने आप उग जाएगा। तुम बस समय समय पर अपने बाग में पानी देते रहना और बाग की सफाई रखना। बाकी तुम्हारा बाग हमेशा पपीतों से हरा भरा रहेगा।
जादुई पपीते की पेड़ की ये बात सुनकर मदन बहुत खुश होता है। उसी रात को गौतम वहां से गुजर रहा था, तभी उसका ध्यान मदन के पपीते की बाग की तरफ पड़ता है। मदन के बाग में इतने सारे हरे पपीते देखकर गौतम बिल्कुल हैरान रह जाता है।
ये किस तरह से संभव है? सुबह जब मैंने मदन के बाग को देखा था तो उसके बाग के सारे पपीते खराब हो चुके थे, फिर ये दोबारा से इतने अच्छे पपीते कैसे आ गए? जो भी हो, मैं फिर से इन पपीतों को खराब करूंगा। मैं इसके बाग को पूरी तरह से बर्बाद कर दूंगा।
ये सोचकर गौतम फिर से पपीते के पेड़ों में वो दवाई डालने लगता है। तभी जादुई पपीते का पेड़ अपनी जादुई छड़ी से गौतम को एक फटकार लगाता है।
मैंने तो सोचा था कि एक बार ऐसी घटिया हरकत करने के बाद तुम दोबारा ऐसी हरकत नहीं करोगे, लेकिन मेरा सोचना गलत था। मदन के बाग को फिर से हरा भरा देखकर तुम फिर से इस बाग को खराब करने आ गए हो। मुझे किसी को सजा देना अच्छा नहीं लगता, लेकिन तुम जैसे लोग बिना सजा के नहीं मानते। जब तक तुम लोगों को अच्छी खासी खुराक न मिल जाए, तुम लोग नहीं सुधरोगे। मुझे तो लगता है कि आज सुनीता ने मेरे खाने में कोई नशे की दवा मिला दी थी, इसीलिए पहले तो मुझे इस बाग में पपीतों की हरी भरी फसल दिखाई दी, उसके बाद मुझे ये पपीते का पेड़ बोलता हुआ सुनाई दे रहा है। लेकिन चाहे कुछ भी हो, ये पपीते मुझे सच में दिखाई दे रहे हैं या फिर मेरा भ्रम ही क्यों ना हो, मैं इन्हें बर्बाद कर दूंगा। मैं कभी अपनी कल्पना में भी मदन को खुश नहीं देख सकता। लगता है अब तो मुझे तुम्हें अच्छा सबक सिखाना ही पड़ेगा। उसके बाद तुम कभी किसी के साथ गलत करने की हिम्मत नहीं करोगे।
इतना बोलकर जादुई पपीते का पेड़ जादुई डंडे को इशारा करता है तो वो गौतम की बहुत बुरी तरह पिटाई करना शुरू कर देता है। गौतम उससे डरकर वहां से इतनी फुर्ती से भागता है कि दूर दूर तक दिखाई नहीं देता। उस दिन के बाद वो फिर कभी मदन के पपीते के बाग की तरफ देखने की हिम्मत भी नहीं करता और मदन के साथ कुछ बुरा करना तो दूर, बुरा सोचने से भी तौबा कर लेता है।
बहुत समय पहले की बात है, टिंडे को एक ऋषि मुनि ने जादुई होने का वरदान दिया था और तब से टिंडा सब्जियों का राजा था, क्योंकि उसके पास जादुई शक्तियां थीं, जिस कारण वो आम सब्जियों के ऊपर खूब अत्याचार करता था। शुरू शुरू में टिंडा सबकी मदद करता था, लेकिन कहते हैं ना, किसी को बदलने में समय नहीं लगता और उसे अक्सर उसका घमंड बदल ही देता है। ऐसे ही टिंडे के पास एक मटर अपनी परेशानी लेकर आता है और टिंडे से बोलता है,
महाराज, मुझे और मेरे परिवार को आपकी ज़रूरत है। आर्थिक रूप से मेरे परिवार में थोड़ी सी परेशानी चल रही है, जिस वजह से मैं चाहता हूँ कि आप मेरी थोड़ी सी मदद करें, ताकि मैं और मेरा परिवार खुशी खुशी अपने जीवन में आगे बढ़े।
तेरे परिवार का ठेका लिया है क्या हमने? मेरे पास जादुई शक्तियां हैं और मैं सब्जी प्रजाति का महाराज हूँ, तो इसका मतलब ये नहीं कि तुम लोग मेरे पास आए दिन अपना मुंह उठाकर आ जाओ और अपनी छोटी मोटी परेशानी मुझे बताते रहो। देखो, मेरे पास और भी बहुत सारे काम हैं।
आप महाराज होकर इस तरह से बातें करेंगे तो हम आम लोग आखिर किससे उम्मीद रखेंगे? आपके पास एक उम्मीद से आता है कोई और आप इस तरह से बातें करेंगे तो हमारा क्या होगा? अगर आपसे लोगों की मदद नहीं की जा रही है तो साफ साफ मना कर दीजिए कि अब आप लोगों की मदद नहीं कर पाएंगे, इसलिए आप अपनी जगह किसी और को राजा बनाना चाहते हैं।
राजा तो मैं ही रहूंगा, और तेरी हिम्मत कैसे हुई मुझसे इस तरह बात करने की? ये मत भूल कि मेरे पास जादुई शक्तियां हैं। चाहे तो तुझे अभी एक निर्जीव मटर बनाकर छोड़ दूं ताकि तू कहीं का भी ना रहे, लेकिन मैं ऐसा किसी के साथ नहीं करना चाहता, इसलिए भलाई तुम्हारी इसी में है कि तुम लोग यहाँ से चले जाओ। बहुत सेवा कर ली मैंने तुम लोगों की, बदले में मुझे कुछ नहीं मिला।
हमें मालूम नहीं था कि आगे जाकर हमें आपका ऐसा रूप देखने को मिलेगा। आप तो हमसे बहुत क्रूरता भरी बातें करते हैं। कहते हैं ना, आज नहीं तो कल घमंड आ ही जाता है, और आपके अंदर भी जादुई शक्तियों का घमंड आ चुका है। आप जादुई शक्तियों का प्रयोग सिर्फ और सिर्फ अपने मतलब के लिए करते हैं, लेकिन याद रखना, यह जादुई शक्ति अब ज्यादा दिन नहीं रहेगी आपके पास। आपका घमंड आपको ले डूबेगा।
अब तू यहाँ से जाएगा या फिर धक्के मार के तुझे यहाँ से निकलवाऊं?
टिंडा उसकी परेशानी को इतनी गंभीरता से नहीं लेता है और उसे वहां से भगा देता है। मटर उदास होकर वहां से चला जाता है। तभी रास्ते में उसे शिमला मिर्च मिलती है। मटर को उदास देखकर शिमला मिर्च बोलती है,
क्या हुआ मटर, तुम इतने उदास क्यों हो? महाराज ने तुम्हारी परेशानी सुनी नहीं क्या?
क्या बताऊं शिमला बहन, मुझे नहीं पता था कि यह वही महाराज हैं जो एक टाइम पर हम सबकी मदद किया करता था, और आज जब इसे जादुई शक्तियां मिल चुकी हैं तो यह हमें अपने आगे कुछ नहीं समझता। इसे सिर्फ और सिर्फ अपना मतलब दिखाई देता है। ऐसे में यह प्रजा कहाँ जाएगी, किसके भरोसे जाएगी?
बात तो तुम्हारी बिल्कुल सही है, लेकिन अब हम कर भी क्या सकते हैं? जब किसी गलत के हाथ में शक्तियां लग जाती हैं ना, तो वह आगे जाकर ऐसे ही उनका गलत इस्तेमाल करता है। अब क्या ही कर सकते हैं इसके आगे, तुम चिंता मत करो।
लेकिन एक चीज अपने जीवन में हमें हमेशा याद रखनी चाहिए, कभी किसी के साथ बुरा मत करो, क्योंकि ऊपर वाला जब हिसाब लेने के लिए आता है ना, तो वह यह नहीं देखता कि तुम राजा हो या नौकर हो, वह हिसाब बराबरी से करता है।
ऐसे ही लगभग कुछ दिन बीत जाते हैं। तेज बारिश आने के कारण बहुत सी सब्जियों का कुछ ना कुछ नुकसान हो जाता है और अपने बिगड़ते हालात को देखते हुए कुछ सब्जियाँ जैसे टमाटर, आलू और मिर्च मटर आपस में बात करते हैं।
देखो भाई बहनों, अगर तुम्हें जाना है तो जाकर टिंडे महाराज से बात कर लो, वरना मुझे नहीं लगता है कि वह हमारी परेशानी को इतनी गंभीरता से लेगा या फिर उस पर कुछ काम करेगा, क्योंकि उसे खुद से ही फुर्सत नहीं है। दिन भर आराम करता रहता है और अपनी सेवा पानी करवाता रहता है। वह क्या हमारी ओर ध्यान देगा?
ऐसे हम हाथ पर हाथ रखकर तो नहीं बैठ सकते ना मटर, हमें कुछ तो करना ही पड़ेगा ना। आखिर किसने इस दुष्ट टिंडे को जादुई शक्तियां दी हैं?
जादुई शक्तियाँ किसी ने भी दी हो मटर भाई, लेकिन अगर आपको पूरी प्रजा की ज़िम्मेदारी दी जाती है तो आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप वह ज़िम्मेदारी अच्छे से संभालो। लेकिन अब पानी सर के ऊपर जा रहा है। पहले टिंडे का ऐसा व्यवहार नहीं था हमारे प्रति, लेकिन अब जैसे जैसे समय आगे बढ़ रहा है वैसे वैसे टिंडा लापरवाह और घमंडी होता जा रहा है।
क्योंकि उसे लगता है कि इस दुनिया में सबसे शक्तिशाली वो ही है, उसके आगे कभी कोई नहीं टिक सकता। उसका जब दिल आएगा तब वह अपनी जादुई शक्ति से अपने हर काम को पूरा कर सकता है, इसीलिए उसे किसी की जरूरत नहीं है।
मटर बिल्कुल सही कह रहा है। टिंडे ने तो मटर की भी मदद नहीं की। मटर के साथ साथ बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको टिंडे की ज़रूरत थी, लेकिन टिंडे ने कभी किसी की मदद नहीं की। मैं तो कहता हूँ अब यहाँ से हम कहीं और चलते हैं, एक नया आशियाना बनाएंगे। यहाँ हमारी कोई सुनने वाला नहीं है, सब के सब मतलबी हो चुके हैं।
वह सभी आपस में बातचीत कर ही रहे थे कि तभी वहां पर एक विशाल कद्दू आता है। कद्दू दिखने में काफी बड़ा था। कद्दू उन सबसे बोलता है,
अरे क्या हुआ, आप लोग इस तरह से परेशान क्यों हैं? मैं देख रहा हूँ आप लोग बहुत देर से एक दूसरे से बातचीत कर रहे हैं। क्या मैं आपकी परेशानी जान सकता हूँ? दरअसल मैं दूसरे गांव से आया हूँ और इस गांव में मुझे टिंडे महाराज से कुछ ज़रूरी काम है। बहुत सुना है उनके बारे में, बहुत उम्मीद लेकर आया हूँ मैं उनके पास।
अरे भाई, हम तो यही रहते हैं, इसके बावजूद हमारी परेशानी का समाधान नहीं हो पाता, तो तुम्हारा क्या होगा? तुम तो दूसरे गांव से आए हो। माना कि हमारे महाराज जादुई हैं, लेकिन वह जादुई शक्ति का इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ अपने लिए करते हैं, दूसरों की परेशानी से उन्हें कोई मतलब नहीं है।
अरे नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं, बहुत सुना है मैंने उनके बारे में, और मुझे जिन्होंने भेजा है उनके पास, वह तो उनकी बहुत तारीफ कर रहे थे टिंडे महाराज की। इसलिए मैं खुद टिंडे महाराज से मिलना चाहता हूँ और उन्हें अपनी परेशानी बताना चाहता हूँ, ताकि मेरे परेशानी का जल्द से जल्द समाधान हो सके।
तुम्हारी परेशानी जान सकते हैं क्या हम?
दरअसल बात यह है कि मेरी बेटी की शादी है अगले महीने और मुझे टिंडे महाराज से कुछ आर्थिक मदद चाहिए। अब शादी ब्याह में खर्च तो होता ही है। किसी ने मुझे कहा कि अगर तुम महाराज के पास चले जाओ तो वो तुम्हारी मदद जरूर करेंगे।
ठीक है, एक बार तुम बात कर लो, क्या पता तुम्हारी मदद कर दें। वैसे एक बात कहूँ, उम्मीद मत रखना इससे, क्योंकि यह बहुत ही मतलबी और घमंडी है।
इतना बोलकर कद्दू टिंडे के महल जाता है। टिंडे का महल बहुत बड़ा था और दिखने में काफी सुंदर था। जैसे ही कद्दू टिंडे के महल में प्रवेश करता है, तभी टिंडे के कुछ दरबारी मूली और गाजर कद्दू को द्वार पर ही रोकते हुए बोलते हैं, तुम अंदर नहीं जा सकते, अंदर जाने के लिए अनुमति लेनी पड़ती है महाराज से। तुम यहीं इंतजार करो, हम महाराज से तुम्हारे बारे में बात करके आते हैं। अगर उन्होंने अनुमति दे दी तब तुम अंदर चले जाना। इतना बोलकर मूली अंदर जाता है और टिंडे से कद्दू के बारे में बात करता है। टिंडा आराम कर रहा था, उसके आगे पीछे दासी लाल मिर्च उसकी सेवा में लगी हुई थी। टिंडा कद्दू को अंदर आने से मना करवा देता है। दरबारी मूली कद्दू के पास जाकर बोलता है, देखो भाई, तुम जहां से भी आए हो चले जाओ, क्योंकि महाराज ने तुम्हें अंदर आने की अनुमति नहीं दी है, इसलिए हम तुम्हें अंदर नहीं जाने दे सकते।
अरे महाराज, ऐसा भी क्या कार्य कर रहे हैं कि वो मुझसे मिलना ही नहीं चाहते?
अभी महाराज आराम फरमा रहे हैं और इस समय अगर कोई उन्हें परेशान करे तो वह गुस्सा हो जाते हैं, इसीलिए तुम्हारी भलाई इसी में है कि तुम यहाँ से चले जाओ।
अरे ऐसे कैसे चला जाऊं? महाराज से बिना मिले तो मैं नहीं जाने वाला, फिर चाहे उसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़े। जाओ अपने महाराज को जाकर बोल दो कि कद्दू आया है, और मैं कोई आम कद्दू नहीं हूँ, इसलिए मुझे हल्के में लेने की कोशिश ना करें, वरना महाराज के लिए बहुत ज़्यादा परेशानी वाली बात हो जाएगी।
दरबारी और कद्दू के बीच कुछ ज़्यादा बहस हो जाती है और महल के बाहर शोर शराबा होना शुरू हो जाता है। शोर के कारण टिंडे को गुस्सा आता है और वह गुस्से में कद्दू को अंदर आने की अनुमति दे देता है। जैसे ही कद्दू अंदर आता है, टिंडा उससे बोलता है,
बोलो, आखिर ऐसा क्या पहाड़ टूट पड़ा था जो तुम इतना ज़्यादा शोर मचा रहे हो बाहर?
महाराज आप आ गए, यही बहुत बड़ी बात है। दरअसल मैं दूसरे गांव से आया हूँ। मैंने आपके बारे में बहुत सुना है। मैंने सुना है कि आप सबकी मदद करते हैं। बात यह है कि मेरी बेटी की शादी है, इसलिए मुझे आपसे कुछ आर्थिक मदद चाहिए, इसलिए इतनी दूर से लंबा सफ़र करके आया हूँ। तुम्हारी बेटी की शादी है तो इसमें मैं क्या करूं? तुम्हारी बेटी है तो तुम जानो कि तुम्हें कैसे शादी करनी है और क्या करना है। अरे महाराज, आप कैसी बातें कर रहे हैं? मेरी बेटी की शादी है, कम से कम मुझे इस तरह से बात करके मेरी परेशानी समझकर मेरी मदद कीजिए। निकल जाए यहाँ से, तेरे जैसे गरीब की मदद करने का समय नहीं है मेरे पास। पता नहीं कहाँ कहाँ से मुंह उठाकर चले आते हैं। अच्छा तो आपको अपनी जादुई शक्तियों पर घमंड है, यह भी सही है, क्योंकि यह घमंड अब ज़्यादा समय नहीं रहेगा आपके पास, क्योंकि आपका समय अब खत्म होता है।
इतना बोलते ही कद्दू ऋषि मुनि में बदल जाता है। ऋषि मुनि टिंडे से बोलते हैं।
क्या हुआ टिंडे, तुमने तो वादा किया था कि तुम इस जादुई शक्ति का कोई गलत इस्तेमाल नहीं करोगे। जीवन में तुम्हें जब भी कोई बेसहारा या ज़रूरतमंद दिखाई देगा तुम उसकी मदद करोगे, और तुम्हारा असली रूप ऐसा निकल रहा है बाद में। मुझे माफ़ कर दीजिएगा ऋषि मुनि, मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई। मैं वादा करता हूँ कि आगे से अब किसी के साथ ऐसा व्यवहार नहीं करूँगा, मैं सबकी मदद करूँगा। मुझे एक मौका दीजिए। नहीं नहीं, अब दोबारा कोई मौका नहीं दिया जाएगा। तुम्हारी वजह से ना जाने कितने लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ा है। मुझे माफ़ कर दीजिए महाराज, मैं वादा करता हूँ और भविष्य में ऐसी गलती कभी नहीं दोहराऊंगा। तुम्हें दोहराने का मौका ही नहीं दिया जाएगा टिंडा। अब मैं तुमसे तुम्हारी जादू शक्तियाँ वापस लेता हूँ और अब तुम कोई राजा नहीं हो, बाकी सब्जियों की तरह आम सब्जी की तरह ही रहोगे।
इस तरह से टिंडे को उसके किए की सजा मिल जाती है। कहते हैं घमंड ज्यादा दिन नहीं टिकता, आज नहीं कल घमंड का घड़ा फूट ही जाता है। टिंडे के अंदर भी जादुई शक्ति का घमंड आ चुका था। अब उसके पास ना जादुई शक्ति थी और ना ही राजा बनने का पद। अब वह भी आम सब्जियों की तरह अपना जीवन यापन करने में लग जाता है और टिंडे को अपने किए पर बहुत पछतावा भी हो रहा था।